हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की video में हम ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री भारतवंशी ऋषि सुनक के बारे में बात करेंगे। भारतीय मूल के ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री होंगे। इससे पहले पेनी मॉर्डेंट ने कंजर्वेटिव पार्टी की नेता बनने की दौड़ से अपना नाम वापस ले लिया। पूर्व वित्त मंत्री ऋषि सुनक ने आसानी से जीत हासिल की। कंजर्वेटिव पार्टी के तीन सौ सत्तावन सांसदों में से आधे से अधिक सांसदों ने उनका समर्थन किया। पार्टी का नेता बनने के लिए ऋषि सुनक को कम से कम सौ सांसदों के समर्थन की जरूरत थी। ऋषि सुनक ने पीएम चुने जाने के बाद ब्रिटेन को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि अपने संसदीय सहयोगियों का समर्थन पाकर और कंजर्वेटिव और यूनियनिस्ट पार्टी के नेता के रूप में चुने जाने पर विनम्र और सम्मानित महसूस कर रहा हूं। यह मेरे जीवन का सबसे बड़ा सौभाग्य है, जिसके लिए मैं बहुत आभारी हूं। ऋषि सुनक 28 अक्टूबर को पीएम पद की शपथ लेंगे और 29 अक्टूबर को कैबिनेट का गठन किया जा सकता है। Point number one, rishisunak ने देश को किया संबोधित। ऋषि सुनक ने कहा, यूके एक महान देश है, लेकिन हम एक गहन आर्थिक चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। अब हमें स्थिरता और एकता की आवश्यकता है और मैं अपनी पार्टी और देश को एक साथ लाना अपनी सर्वोच्च प्राथमिकता बनाऊंगा, जिससे हम चुनौतियों को पार कर सकते हैं और अपने बच्चों और नाती पोतों के लिए बेहतर भविष्य का निर्माण कर सकते हैं। और ऋषि सुनक ने कहा कि मैं प्रतिज्ञा करता हूं कि मैं ईमानदारी और नम्रता के साथ आपकी सेवा करूंगा। पॉइंट नंबर टू, ब्रिटेन के पहले हिंदू प्रधानमंत्री। ब्रिटेन के कंजर्वेटिव पार्टी के नेता ऋषि सुनक United kingdom के पहले हिंदू और अश्वेत प्रधानमंत्री होंगे। United kingdom का पीएम चुने जाने के बाद ऋषि सुनक कंजर्वेटिव पार्टी के मुख्यालय पहुंचे, जहां उनका अन्य सदस्यों ने जोरदार स्वागत किया। Point number three, Liz Truss ने दी बधाई। पूर्व प्रधानमंत्री लिज ट्रस ने ऋषि सुनक को कंजर्वेटिव पार्टी के नेता और यूके के अगले प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए जाने पर बधाई दी। उन्होंने ट्वीट किया, कंजर्वेटिव पार्टी के नेता और हमारे अगले प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त होने पर ऋषि सुनक को बधाई, आपको मेरा पूरा समर्थन है। Point number four, Liz Truss ने दिया था इस्तीफा। पटेल भारतीय मूल के पूर्व ब्रिटिश मंत्री हैं, जिन्होंने पिछले महीने लिज ट्रस के प्रधानमंत्री चुने जाने के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने कहा कि कंजर्वेटिव पार्टी को ऋषि सुनक को नेतृत्व करने का मौका देना चाहिए। लिज ट्रस ने पार्टी में अपने नेतृत्व के खिलाफ खुले विद्रोह के बाद सिर्फ 45 दिनों के बाद 20 अक्टूबर दिन बृहस्पतिवार को प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। सो गाइस, ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री भारतवंशी ऋषि सुनक के बारे में आपको जानकर कैसा लगा नीचे comment करके जरूर बताना। और अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को एक like, और अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।